सब्सक्राइब कीजिए Sansar Sagar यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। ये बिल्कुल फ्री है।
Sansar Sagar में आपका स्वागत है। मैं हूं दीपक। एक संत तीर्थ यात्रा करते हुए vrindavan धाम की ओर रवाना हुए, लेकिन vrindavan से कुछ मील पहले ही रात हो गई। उन्होंने सोचा क्यों ना रात पास के गांव में ही बिताई जाए, सवेरे उठकर vrindavan की ओर चल देंगे। उनका कड़ा नियम था कि वे जल भी उसी घर का ग्रहण करते थे जिसका खान पान और आचार विचार पवित्र हो। किसी ने उन्हें बताया कि ब्रज सीमा के इस गांव में सभी वैष्णव रहते हैं, सभी कृष्ण के परम भक्त हैं। उन्होंने गांव के एक घर के आगे खड़े होकर एक व्यक्ति से कहा, भाई मुझे रात बितानी है, परंतु मेरा यह नियम है कि मैं केवल शुद्ध आचरण विचार वाले व्यक्ति के घर ही भिक्षा और जल ग्रहण करता हूँ। क्या मैं आपके घर रात भर के लिए ठहर सकता हूँ? उस व्यक्ति ने कहा, हाथ जोड़े और महाराज मैं तो निराधम हूँ, मेरे सिवा अन्य सभी लोग परम वैष्णव हैं। फिर भी यदि आप मेरे घर को अपने चरणों से पवित्र करेंगे तो मैं खुद को भाग्यशाली मानूंगा। संत आगे बढ़ गए और दूसरे घर का दरवाजा खटखटाया। उस घर से बाहर आए व्यक्ति ने भी कहा, महाराज मैं वैष्णव नहीं, निरा अधम हूँ। मेरे अलावा गांव के सभी लोग परम भक्त और वैष्णव जन हैं। जब गांव के प्रत्येक व्यक्ति ने अपने को अधम और दूसरों को वैष्णव बताया, तब संत जी को यह समझने देर नहीं लगी कि अपने को औरों से दीनहीन व छोटा समझने वाले इस गांव के सभी लोग असल में बड़े विनम्र और सच्चे वैष्णव हैं। वह एक सदग्रस्त से बोले, भाई अधम तुम नहीं, मैं ही हूँ। आज तुम्हारे घर जन अन्न ग्रहण कर मैं स्वयं पवित्र हो जाऊंगा।